नमस्कार दोस्तों, मैं हूं manoj kumar और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Data Validation का कुछ न्यू ट्रिक। ठीक है, उसमें क्या है, जैसे कि मेरे पास यहाँ कुछ फाइल नेम है और उस फाइल का कोड यहाँ पे मुझे डालना है। ठीक है, और कोड जो भी होता है वो जो है न्यूमेरिकल होना चाहिए, वो text में नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो उसके लिए जो मैं जो सेल को रिस्ट्रिक्ट करूंगा वो किस तरह से करूंगा। ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखिए देखिए 1 लिख रहा हूँ, 23 लिख रहा हूँ, न्यूमेरिकल वैल्यू ले रहा है। अगर यही वैल्यू मैं यहाँ पे फिर से अगर 1 लिख रहा हूँ और एंटर प्रेस कर रहा हूँ तो देखिए क्या बोल रहा है कि ये जो है 1 जो है डुप्लीकेट आप नहीं लिख सकते, इस सेल में जो है डुप्लीकेट आप नहीं लिख सकते। ठीक है, ये इस सेल में ओनली वन टाइम आप लिख सकते हो। यहाँ पे 23 है, एक बार और फिर से मैं 23 लिख रहा हूँ, देखिए फिर से आप 23 एंट्री नहीं कर सकते हो। जो मतलब कि जो नंबर एक बार एंट्री हो चुका है वो नंबर आप दोबारा एंट्री नहीं कर सकते हो। ठीक है, अगर यहीं पे twen-, अ, 56 है, 57 देखिए एंट्री हो जा रहा है। ठीक है, अगर यहीं पे फिर से 57 करूं तो वो एंट्री नहीं होगा। ओके, ये हो गया डुप्लीकेट की बात। अगर डुप्लीकेट आप इस सेल के अंदर एंट्री करोगे तो डुप्लीकेट नंबर आपको एंट्री नहीं होगा, मतलब कि वही नंबर दोबारा एंट्री नहीं कर सकते हो आप। ठीक है, या दूसरा क्या पॉसिबिलिटी है, दूसरा पॉसिबिलिटी ये है कि आप यहाँ पे जो है, अ, नंबर है, नंबर की जगह आप जो है text एंट्री करना चाहते हैं। जैसे कि मैं के, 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 के एंट्री किया, देखिए आप text भी इसके अंदर एंट्री नहीं कर सकते हो, ये भी जो है रिस्ट्रिक्टेड है। इस सेल के अंदर जो है ना तो आप Duplicate Entries कर सकते हो और ना ही text एंट्री कर सकते हो। ठीक है, और मतलब ये पूरा सेल है, क्या क्या हो सकता है इसमें, आप Duplicate Entries नहीं कर सकते और text भी एंट्री नहीं कर सकते। ठीक है, ये दो कंडीशन जो है इस सेल के अंदर, मतलब जब भी आपको एंट्री करना है तो आप यूनिक नंबर ही एंट्री कर पाओगे। ठीक है, जैसे Duplicate Entries करोगे तो आपको रिस्ट्रिक्ट करेगा कि इस फाइल के अंदर जो है डुप्लीकेट एंट्री नहीं कर सकते। तो ये फाइल जो है किस तरह से ये कंडीशन इसमें डाला हूँ उसके लिए चलिए चलते हैं। ठीक है, और चलिए चलते हैं और आपको एक एक डिटेल बताता हूँ किस तरह से ये, अ, रिस्ट्रिक्शन इस फाइल में डाला हूँ। ठीक है, चलिए ये मैं डेमो पर्पस के लिए दिखा रहा था, अभी चलिए कोडिंग कर रहा हूँ। ठीक है, अभी देखिए ये फाइल है, सेम फाइल है। अभी यहाँ पे आप देखो एंट्री कर रहे हो, सभी कुछ एंट्री हो रहा है। 56 नंबर एंट्री किया, यहाँ पे देखिए फिर से 56 एंट्री कर रहा हूँ, डुप्लीकेट भी एंट्री हो रहा है, सभी कुछ इसमें अभी एंट्री कर सकते हो। ठीक है, तो इसको रिस्ट्रिक्ट करने के लिए मतलब कि इस फा-, सेल के अंदर आपको सिर्फ नंबर होना चाहिए एंट्री, और वो भी यूनिक नंबर एंट्री होना चाहिए। ठीक है, तो कर, उसको करने के लिए क्या करेंगे, तो आप क्या काम करो, यहाँ पे जितना सेल में आपको यूनिक नंबर एंट्री करना उतना आप सेलेक्ट कर लो। ठीक है, इतना सेल में मुझे जो है यूनिक नंबर एंट्री करना है, इतना आपने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद आप क्या करो, यहाँ पे जो है डेटा टेब टैब है। ठीक है, डेटा में जाओ, ओके, डेटा में जाने के बाद नेक्स्ट यहाँ Data Validation है। क्या है? Data Validation. आप यहाँ पे एरो पे क्लिक कीजिए, ठीक है। एरो पे क्लिक करने के लिए यहाँ पे आप उसके बाद जाइए Data Validation, ठीक है। आप Data Validation पे क्लिक करो। जैसे ही आप Data Validation पे क्लिक करेंगे, ठीक है, क्लिक करने के बाद क्लिक करने के बाद क्या करना है, यहाँ पे जो है यहाँ क्या लिखा हुआ, एनी वैल्यू लिखा हुआ है, ठीक है। आप यहाँ पे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या लिखा हुआ, कस्टम, ओके। एंड यहाँ पे जाएंगे कस्टम पे, कहाँ जाएंगे, कस्टम पे जाएंगे। कस्टम पे जाने के बाद आप यहाँ पे एक फार्मूला टैब आ गया, ओके। आप यहाँ लिखिए, क्या लिखना है देखिए, मैं लिख रहा हूँ इक्वल टू, इक्वल टू, उसके बाद लिखूंगा Count if, Count if, क्या लिखा, Count if. Count if लिखने के बाद ब्रैकेट ओपन कीजिए और जितना भी सेल में आपको जो है रिस्ट्रिक्शन डालना है वो सभी सेल को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। मुझे इतने सेल में डालना है, सभी सेल को सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद आप जो है F4 प्रेस कर दीजिए। यहाँ पे सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद क्या करेंगे, F4 प्रेस कर दीजिए। F4 जैसे ही प्रेस करेंगे तो सभी के अंदर जो पीछे जो देखिए डॉलर का सिंबल आ गया है। क्या आ गया, डॉलर का सिंबल आ गया है। उसके बाद आप इसको कोमा कर लगा दो, ठीक है। कोमा लगाने के बाद ये जो फर्स्ट सेल है, यहाँ जो फर्स्ट सेल है इसका स्टार्टिंग वाला, उसको आप क्लिक कर दो, ठीक है। उसके बाद क्या कीजिए, इसका ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए, ठीक है। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद आप यहाँ पे एक सिंबल दीजिए, लेस देन सिंबल, और लेस देन सिंबल देने के बाद आप लिखिए टू। क्या किया, लेस देन सिंबल देने के बाद लिखा टू। उसके बाद इसको ओके प्रेस कर दीजिए। ओके, इतना किया। अभी देखिए क्या होगा, इतना सिंबल प्रेस करने के बाद अभी देखिए यहाँ पे देखिए वन लिख रहा हूँ, टू लिख रहा हूँ, फिर से आप टू नंबर लिख रहे हैं, देखिए रिस्ट्रिक्शन हो गया कि मतलब आप जो है डुप्लीकेट नहीं एंट्री कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट है, मैं लेटर लिख रहा हूँ, देखिए लेटर जो है एंट्री हो रहा है ऑलरेडी, लेटर में भी डुप्लीकेट एंट्री नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप text भी लिख सकते हो, नंबर भी लिख सकते हो, ठीक है। तो अभी मुझे क्या करना है, यहाँ जो है नंबर को जो है रिस्ट्रिक्ट करना, मतलब ये जो है नंबर जो है यहाँ पे लिखा रहा है वो रिस्ट्रिक्ट करना है, वो भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी आप डुप्लीकेट को रिस्ट्रिक्ट कर दिए हो, डुप्लीकेट आप एंट्री नहीं कर सकते इसमें, ठीक है। तो चलिए उसके लिए फिर से क्या करेंगे, उसके लिए फिर से क्या करेंगे, यहाँ पे मुझे सेलेक्ट करना है ये पूरा, ओके। पूरा सेलेक्ट करने के बाद कहाँ जाएंगे, डेटा में जाएंगे, ओके। सेलेक्ट हो गया। सेलेक्ट होने के बाद कहाँ जाएंगे, डेटा में। डेटा में जाने के बाद Data Validation, उसके बाद Validation, ठीक है। तो यहाँ पे जो लिखे थे वही है अभी तक, ठीक है। इसमें और भी क्या कर देना है, इसमें एंड कर, यहाँ पे इक्वल टू है, इक्वल के बाद आप क्या करो, यहाँ पे क्लिक करो कर्सर को और यहाँ पे लिख दो एंड। क्या लिखेंगे, ए एन डी, एंड लिख के यहाँ से ब्रैकेट ओपन कर दीजिए। ब्रैकेट ओपन होने के बाद ओके, आप यहाँ टू तक लिखे थे, ठीक है। टू के लिखने के बाद जो है इसको कोमा दे दीजिए, ओके।
कोमा देने के बाद आप लिखो इज नंबर, क्या लिखा, इज नंबर. उसके बाद जो है इसका ब्रैकेट ओपन करना है। ब्रैकेट ओपन करने के बाद कौन सा सेल है, फर्स्ट सेल, ये जो हमारा फर्स्ट सेल है, इसको सेलेक्ट कर लीजिए और इसका ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए और एक ब्रैकेट और भी क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद आप क्या करो, इसको जस्ट ओके प्रेस कर दो। ठीक है, अभी देखता हूँ क्या हुआ, इस सेल का क्या डिफरेंस है, क्या हुआ। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पे के के लिख रहे हो, हो रहा है, नहीं जा रहा है, लेटर आप एंट्री नहीं कर सकते हो, मतलब text जो है वो भी रिस्ट्रिक्ट हो चुका है आपके सेल में। यहाँ देखिए वन नंबर लिख रहे हो, टू लिख रहे हो, थ्री लिख रहे हो, फोर लिख रहे हो, फाइव लिख रहे हो, ओके जा रहा है, सिक्स भी जा रहा है। यहीं पे अभी आप देखिए फिर से मैं फाइव लिख रहा हूँ तो क्या हो गया, रिस्ट्रिक्ट हो गया, आप एंट्री नहीं कर सकते हो। यहीं पे जो है मैं कुछ text एंट्री कर रहा हूँ, वो भी जो है रिस्ट्रिक्ट हो गया, आपका पूरा सेल में जो है सभी जगह रिस्ट्रिक्ट हो गया है, आप इसको नहीं यूज कर सकते हो। ठीक है, किस तरह से कोडिंग किया, क्या किया नहीं किया, पूरा डिटेल में देख लिया हो। ठीक है, और स्टेप बाय स्टेप आपने देखा। अगर कुछ डाउट है, फिर भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।